गाइज आज के इस वीडियो में हम आपको कुछ इस तरीके का येलो सा टोन डालना आपकी फ़ोटो में सिखाएंगे। देख पा रहे हो कि ये फोटो देखने में कितने ज़्यादा मस्त लग रही है। आप एक बार स्किन देखो कितना वाइट है एंड कितना स्मूथ लग रहा है। तो कुछ इस तरीके का आप भी अपने स्किन को एडिट कर सकते हो। लाइक बैकग्राउंड में आप देख पा रहे हो कि येलो टोन का पूरा इफेक्ट है, तो कुछ इस तरीके का येलोएस्ट टोन आप क्रिएट कर सकते हो। स्काई में भी देख पा रहे हो कि थोड़ा सा एक्वा टोन है, तो या आप बोल सकते हो आप एक्वा एंड येलो टोन कुछ इस तरीके से इफेक्ट जो है आप डाल सकते हो। काफ़ी आसान है, ये मैंने lightroom ऐप से किया है। आप वीडियो को पूरा देखिए, आप बहुत ही अच्छे से सीख जाएंगे। सो बिना किसी देरी के इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो गाइस देख पा रहे हो कि हम अपने mobile के स्क्रीन पे आ चुके हैं एंड गैलरी से हमने इस फोटो को सिलेक्ट कर लिया है। देख पा रहे हो कि ये फोटो बिल्कुल ही रॉ है एंड इस फोटो के अंदर अभी हम येलो टोन का इफेक्ट देने वाले हैं। कैसे देते हैं आइए देखते हैं। सबसे पहले गाइस इस फोटो को यहाँ सेंड पे क्लिक करके ओपन कर लेना है lightroom ऐप के अंदर। तो मेरे फ़ोन में ये रहा lightroom ऐप, मैं lightroom ऐप के अंदर इस फोटो को ओपन कर लिया हूँ। अब आपको ऊपर से इसे स्क्रॉल करना है, देन आपको एक lightroom का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। आपको जस्ट इस पर टैप करना है, ऑल फोटोज़ पे चलना है एंड आपको अपनी फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। लाइक हमें इस फोटो को एडिट करना है, हमने इस फोटो को lightroom ऐप के अंदर शेयर कर दिया। आपको जिस भी फोटो को एडिट करना होगा उसे आपको lightroom ऐप के अंदर ऐड कर लेना है। अब गाइस आपको सबसे पहले इस फोटो में लाइट की एडजस्टमेंट करनी है। इसके लिए हम जाएंगे लाइट वाले टूल के अंदर। यहाँ से हम कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू बढ़ाकर लगभग प्लस एट कर लेंगे, हाईलाइट्स को कर लेंगे माइनस ट्वेंटी सेवन एंड यहाँ हम शैडोज को शैडोज को लगभग थोड़ा सा प्लस साइड रखते हैं, शैडोज को लगभग ट्वेंटी एट कर लेंगे एंड वाइट्स को थोड़ा सा कम कर लेना है, वाइट्स को माइनस थर्टीन कर लेना है, ब्लैक्स को भी बढ़ा लेना है, ब्लैक्स को थर्टी फाइव के आसपास कर लेना है एंड यहाँ से हम एक्सपोजर को माइनस टेन कर लेंगे, ठीक है। एंड इतना सेटिंग हो जाने के बाद आप देख पाओगे, एक बार फोटो को देखो, ये देखो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर। तो कुछ इस तरीके की गाइज अभी हमारी फ़ोटो दिख रही है। अब आपको आ जाना है इफेक्ट्स वाले टूल के अंदर, देन यहाँ से आपको टेक्सचर की वैल्यू प्लस सिक्स कर लेना है, क्लैरिटी को माइनस टू कर लेना है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद आपको डी हेज को बढ़ा लेना है, डी हेज को लगभग आपको सिक्सटीन के आसपास कर लेना है एंड यहाँ हम विग्नेट को थोड़ा सा कम कर लेते हैं, लगभग माइनस ट्वेंटी फाइव एंड यहाँ मिड पॉइंट को भी हम थोड़ा सा कम कर लेंगे, लगभग यहाँ पे देख पा रहे हो थर्टी सेवन एंड फेदर की वैल्यू आपको पूरा हंड्रेड कर लेना है, मतलब पूरा आपको बढ़ा लेना है, ठीक है। आप चाहो तो यहाँ विग्नेट को भी थोड़ा सा और कम कर सकते हो और इस मिड पॉइंट को भी थोड़ा सा कम कर सकते हो, क्योंकि इस फोटो में ना ज़्यादा डार्क टोन अच्छी नहीं लगेगी, इसलिए जैसा मैं स्टेप बता रहा हूँ आप ध्यान से फॉलो कीजिए। अब जितना सेटिंग हो जाने के बाद आपको आना है यहाँ से कलर वाले टूल के अंदर। यहाँ आने के बाद आपको टेम्प को ऐसे बढ़ा देना है, राइट साइड में पूरा ट्वेल्व आपको कर लेना है, ठीक है। एंड यहाँ से हम टिंट को माइनस फोर कर लेंगे। टिंट को माइनस फोर कर लेने के बाद यहाँ हम वाइब्रेंस को बढ़ा लेंगे, वाइब्रेंस को लगभग आपको फोर्टी के आसपास बढ़ा लेना है। एंड इतना सेटिंग हो जाने के बाद आपकी फ़ोटो कुछ इस तरीके की दिखेगी। आप एक बार ये फ़ोटो देखो बिफोर या आफ्टर। तो अभी आपको ये फ़ोटो उतनी अच्छी नहीं लग रही होगी, लेकिन जैसे इस फोटो के अंदर हम येलो सा टोन डालेंगे ये फ़ोटो पूरा ओवरऑल चेंज हो जाएगी एंड फोटो काफ़ी ज़्यादा मस्त लगेगी। इस चीज़ को करने के लिए, मतलब येलो टोन इफेक्ट डालने के लिए आपको चलना होगा कलर वाले टूल के अंदर।
देन गाइज आपको चलना है मिक्स टूल में एंड मिक्स टूल lightroom का बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है। अगर आप मिक्स टूल को नहीं समझ पाते हो तो आप पूरा lightroom ऐप के अंदर किसी तरह का भी फोटो एडिट नहीं कर पाओगे। तो आप बहुत ही ध्यान से देखिए, आपको यहाँ लास्ट में दो कलर मिल जाते हैं, पर्पल एंड मैजेंटा कलर। तो इन दोनों को आपको कुछ कुछ इस तरीके से पहले सेचुरेशन को कम कर लेना है एंड सेचुरेशन कम हो जाने के बाद कुछ इस तरीके की आपकी फ़ोटो जो है दिखेगी। अब गाइज आपको यहाँ से करना है, ये वाला कलर सेलेक्ट करना है, आप देख पा रहे हो ग्रीन वाले कलर को एंड ग्रीन का पूरा लेफ्ट साइड की तरफ कर देना है ह्यू को, ठीक है। जैसे आप लेफ्ट साइड कर दोगे एंड थोड़ा सा गाइज आपको सेचुरेशन को लगभग यहाँ पे माइनस फाइव कर लेना है कम एंड थोड़ा सा लुमिनेंस कर लेंगे कम माइनस फोर एंड यहाँ पे मिल जाएगी आपको येलो कलर। तो येलो का सेचुरेशन ऐसे बढ़ा देना है, थर्टी फाइव कर लेना है। अब यहाँ से ऑरेंज कलर सेलेक्ट करना है एंड देख पा रहे हो कि स्किन में अभी ऑरेंज ऑरेंज सा टोन दिख रहा है, तो ऑरेंज कलर का आपको सेचुरेशन ऐसे कम कर लेना है। ऑरेंज कलर बेसिकली हमारे स्किन का कलर होता है, तो ऑरेंज कलर में आप कुछ भी मतलब बदलाव करेंगे, कोई भी चेंजेस करेंगे तो ये आपके स्किन पे पूरा दिखेगा। यहाँ से हम इसकी सेचुरेशन लगभग यहाँ पे कर लेते हैं माइनस फोर्टी सेवन। यहाँ से हम इसकी ह्यू को प्लस टेन कर लेंगे थोड़ा सा येलो वेस्ट टोन में एंड यहाँ से हम लुमिनेंस को प्लस सेवन कर लेंगे। अब रेड वाला कलर सेलेक्ट करना है एंड इसकी सेचुरेशन को ऐसे बढ़ा देना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो लिप्स का कलर अभी रेड मतलब था और भी ज़्यादा अब अच्छा लगने लग गया, ठीक है। तो ये चीज़ करने के बाद आपको यहाँ से ये ब्लू वाला कलर को लेना है एंड इसकी ह्यू को पूरा मतलब पूरा तो नहीं, लगभग ट्वेंटी सेवन के आसपास लेफ्ट साइड कर देना है एंड यहाँ से आपको ये एक्वा वाला कलर को लेना है एंड इसका सेचुरेशन बढ़ा देना है एंड इसकी ह्यू को भी आगे की तरफ बढ़ा देना है। सेचुरेशन इसका लुमिनेंस थोड़ा सा कम करेंगे, साथ ही साथ ब्लू का भी लुमिनेंस थोड़ा सा कम कर लेंगे एंड यहाँ से इसको डन करना है। अब आपको यहाँ से इस मास्क वाले कलर मतलब टूल पे जाना है, यहाँ से प्लस के आइकॉन पे जाना है। देन आपको नीचे आपको एक मिल जाएगा लुमिनेंस रेंज, तो जस्ट आपको लुमिनेंस रेंज पे क्लिक करना है एंड ये जो व्हाइट वाला पार्ट आपको दिख रहा है ये आपको सिलेक्ट करना है एंड इस मार्क को ना आपको मतलब कुछ इस तरीके से कम करना है, लगभग इतना कम करना है कि आपके स्किन वगैरह पे कोई इफेक्ट वगैरह ना रह जाए, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे हम इतना रख रहे हैं तो स्किन वगैरह पे कोई भी इफेक्ट इसका नहीं आ रहा है, ठीक है। इतना हो जाने के बाद जस्ट अप्लाई पे क्लिक करना है। यहाँ से गाइज अब आपको कलर वाले टूल के अंदर चलना है, कॉन्ट्रास्ट को कुछ इस तरीके से कम कर लेना है एंड हाईलाइट्स को आपको कुछ इस तरीके से कम कर लेना है। थोड़ा सा गाइज हम एक्सपोजर को बिल्कुल हल्का सा कम करेंगे, लगभग यहाँ पे देख पा रहे हो माइनस यहाँ पे रख लेंगे minus zero six and highlights को इतना रख लेंगे, ठीक है। यहाँ हम कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू कम कर देंगे एंड इतना हो जाने के बाद आपको सिंपल से यहाँ डन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो फोटो कुछ इस तरीके की हमारी अभी दिख रही है। अब आपको आ जाना होगा डिटेल वाले टूल के अंदर, यहाँ हम शार्पनिंग को बढ़ा लेंगे, शार्पनिंग को लगभग यहाँ 43 कर लेंगे। मास्किंग एंड नॉइज रिडक्शन की वैल्यू आपको 54 कर लेनी है। कॉन्ट्रास्ट बढ़ा लेंगे 37 एंड कलर नॉइज रिडक्शन आपको 71 के आसपास बढ़ा लेना है, ठीक है। आप देख पा रहे हो कि अभी फोटो दिखने में कितनी ज़्यादा मस्त लग रही है। यहाँ हम डिटेल्स को बढ़ा देंगे, साथ ही साथ हमें लग रहा है कि थोड़ा स्किन और वाइट होना चाहिए, तो इसके लिए हम जाएंगे मिक्स टूल में एंड यहाँ से हम ऑरेंज का सेचुरेशन और थोड़ा सा कम कर लेंगे, ठीक है। एंड इतना हो जाने के बाद आपको सिंपल से आप चाहो तो इसमें आप थोड़ा सा लुमिनेंस बढ़ाकर आप स्किन का कलर भी लाइट भी बढ़ा सकते हो।
देन यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये देखो बिफोर एंड ये देख पा रहे हो आफ्टर। देख पा रहे हो फोटो कितना ज़्यादा मस्त लग रहा है। अब आपको इस ऑप्टिक्स वाले बटन पे क्लिक करके इन दोनों को आपको ऑन कर लेना है। अब जस्ट आपको इस शेयर वाले आइकॉन पे क्लिक करके सेव टू डिवाइस करना है। आपकी फ़ोटो आपकी गैलरी में ईजिली सेव हो जाएगी। सो आई होप गाइज आज की ये वीडियो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। एंड इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी थोड़ा सा भी सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, take care, bye bye.